देखिए, मुझे लगता है कि मोदी जी का या बीजेपी का विरोध करते करते आज विपक्ष, खासकर इंडी गठबंधन और राहुल गांधी किस स्तर पर उतर आए हैं। मतलब ये उनका लॉन्ग स्टैंडिंग ट्रेडिशन बन चुका है कि संवैधानिक पदों का बार बार अपमान करे। ये कोई पहली बार ऐसा नहीं किया जा रहा है। सबसे पहले राष्ट्रपति जी, जब द्रौपदी मुर्मू जी राष्ट्रपति बनी तो अधीर रंजन जी ने उनके पद का अपमान करते हुए राष्ट्रपत्नी कहा था। उनके राष्ट्रीय प्रवक्ता एवं प्रभारी अजय कुमार ने द्रौपदी मुर्मू जी को इवल माइंडसेट का कहा था। जिस प्रकार से उसके बाद प्रधानमंत्री जो संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, उनके प्रति मोदी की कब्र खुदेगी, मोदी डैश डैश की मौत मरेंगे, उनके ओबीसी समाज, उनके परिवार तक को बख्शा नहीं गया था, उनको भी गाली गलौज और अपमानित करने का काम, और राहुल गांधी ने तो ऐसी टिप्पणियां की थी जिससे कि उनको दोषी भी पाया गया कोर्ट के द्वारा कि उन्होंने ओबीसी समाज का अपमान किया है। अब प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के पदों का अपमान करने के बाद जिस प्रकार से देश के उपराष्ट्रपति, जो कि सभापति है राज्यसभा के, जो अध्यक्ष है राज्यसभा के, उनका जिस प्रकार से मखौल उड़ाना, यह बताता है कि किस प्रकार से पार्लियामेंट, संविधान, पार्लियामेंट्री एथिक्स, पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स, इसकी कोई चिंता नहीं है इंडी गठबंधन को। ये इंडी गठबंधन शायद डिस्कशन नहीं, डिसरप्शन ही चाहता है। ये इंडी गठबंधन कंसेंसस नहीं, कॉन्फ्रंटेशन ही चाहता है। और ये इंडी गठबंधन केवल अपने दलों के हित को और पारिवारिक हितों को देश हित के ऊपर रखता है। इसलिए पार्लियामेंट को भी किस प्रकार से बंधक बनाने का काम, हॉस्टेज बनाने का काम हर सेशन में लगातार किया गया है और आज भी किया जा रहा है। मुझे तो लगता है कि पार्लियामेंट में क्यों ऐसी नौबत आई कि ऐसे सांसदों को सस्पेंड किया जाए, उसका जीता जागता प्रमाण देने का काम कल्याण बनर्जी और राहुल गांधी ने किया है। इसमें एक ही चीज जोड़ दूं कि jagdeepdhankar जी वैसे देश के इतने बड़े पद पर बैठने के बाद कोई कहां से आता है या किस पृष्ठभूमि से आता है ये नहीं देखना चाहिए, परंतु क्योंकि ये वही लोग हैं जो ओबीसी ओबीसी भी कहते रहते हैं, इनके एक मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ने बिहार के विषय में और कुर्मी समाज के विषय में जो टिप्पणी तो की थी, आज जो निंदनीय और दुर्भाग्यपूर्ण हरकत कल्याण बनर्जी ने की है, वो शायद भूल गए हैं कि ओबीसी समाज से आने वाले राजस्थान के सन ऑफ सॉइल आज उस उपराष्ट्रपति पद पर आसीन है। आदिवासी राष्ट्रपति का मखौल, उपराष्ट्रपति जो ओबीसी शोषित वंचित समाज से आते हैं उनका मखौल, और फिर ये लोग जिस प्रकार की बातें करते हैं, मुझे लगता है देश की जनता देख रही है कि संवैधानिक पदों का भी और गरीब शोषित वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले जो सर्वोच्च संवैधानिक पदों पर बैठते हैं उन लोगों का भी मखौल उड़ाने का अगर काम किया जाता है तो उनकी सामंती मानसिकता और अहंकारी सोच का परिचय आज मुझे मिलता है। और कम से कम राहुल गांधी और कल्याण बनर्जी को अनकंडीशनल अपॉलॉजी तो मांग ही नहीं चाहिए, परंतु उनकी पार्टियों को भी सोच विचार करना चाहिए कि क्या इस प्रकार का नेतृत्व होगा उनकी पार्टी के द्वारा पार्लियामेंट के भीतर।